आज की इस भाग दोड़ भरी जिंदगी में देश विदेश में रहने वाले लाखों लोग तरहा तरहा की बीमारियों से ग्रसित हैं। आज इंसान अपने जीवन में जिंदगी जीना भूल गया है। वहीं एक बीमारी है डाइबिटीज जिसने साथ करोड से भी ज्यादा लोगों को अपने चपेट में लिया है। आज हर पाँचवा व्यक्ति इस बीमारी की चपेट में है। और इसका सल्यूशन लेकर आए हैं आज हम आयूबल काट। नमस्कार, मैं हूँ शुपरता तिवारी, आपकी आज की होस्ट और आपकी दोस्त। आज मैं आप सब के सामने लेकर आए हूँ एक बहुत ही कॉमन पर बहुत ही खतरनाक प्रॉबलम के सल्यूशन। और वो प्रॉबलम है डाइबिटीज। आपने देखा होगा आपने आसपडोस में, अपने घर में, अपने दोस्तों में कि डाइबिटीज किस तरह आपकी जिंदगी को मुश्किल बना देता है। आप चाहे जितना भी खाने का परहेज करें, एक्सेसाइज करें, महंगी से महंगी दवाईयां करवाएं लेकिन टाइबिटी इस टस से मस नहीं होता। लेकिन अब नहीं, क्योंकि अब हमारे पास है इसका बहतरीन इलाज। और इसी विशे में चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ हैं देश के जाने माने डॉक्टर, डॉक्टर परमेश्वर अरोराजी, जो आयरुवेदीक एक्सपर्ट हैं, और पिछले 20 सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिन्होंने अपने सालों के एक्सपिरिंस और जाओंगे कि ये डायबिटीज है क्या और इसकी वज़ा क्या है? अगर सरल शब्दों में श्वताजी आपको बताना चाहूं कि डायबिटीज क्या है, जब किसी भी व्यक्ति के बलड में शुगर लेविल्स बढ़ जाते हैं, जो डिजायड जो एक निर्धारित बलड जाय गई हैं, एक कंजनाइटल होती है, एक हरेडिट्री होती है और एक अपत्यज होती है, तो बेसिकली हमारा जो बोडी है उसमें एक पैंक्रियाज है, पैंक्रियाज में आइसलेट्स और उस आइसलेट्स में दो तरह के सेल्स होता है, जिसमें से एक सेल है बीटा सेल्स को हमारी body cells respond ना करें तो हमारे sugar levels बढ़ने शुरू हो जाते हैं तो वो कोई भी condition चाहिए वो congenitally यानि कि जब बच्चा के organs डवलप हो रहे होते हैं वो बूम में होता है गर्ब में होता है माता के उस समय कोई ऐसा defect पैंक्रियाज में हो जाए कि जिससे उसके cells beta cells damage होने लगे या आपके माता-पिता diabetic है और उस समय आपकी माता जी conceive की तो आपको gene आप carry कर रहे है और नमबर तीन हमारे गलत खानपन और गलत जिवन शाली के वज़े से लगातार हमारा जो insulin level है वो कम होता चला जा रहा है तो आपके blood sugar level जो blood में है वो कम नहीं हो पाएंगे या normal नहीं पाएंगे अधिक हो जाएंगे और यह condition कहलाती है diabetes तो क्या यह diabetes के अलग अलग प्रकार होते हैं बिल्कुश वेता जी जैसे मैंने भी बताया कि अगर हम आयरुवेद की बात करें तो आयरुवेद में diabetes को तीन तरह का बतलाया गया है सहज, कुलज, अपत्यज, सहज का मतलब यहा है कि जो family में, hereditary से चलता है, उसको हम कुलज बोलते हैं और तीसरा जो सबसे common है वो है अपत्यज, हमारा गलत खानपन और गलत जीवन शैली से होने वाले diabetes को, आयरुवेद में अपत्यज, अपत्यज का मतलब है जो पत्य नहीं है, जो ठीक नहीं है, आहार और जीवन शैली, यदि उसका सेवन क्या जाए, तो आप diabetic हो जाते हैं, और यहीं अगर हम आज modern science की बात करें, allopathic की बात करें, तो diabetes को वो दो त्रहें से बाठती है, एक आपने सुना होगा type 1, type 2, type 1 insulin dependent diabetes mellitus होता है, जहां पर insulin शरीज में बनता ही नहीं है, पैंक्रियाज में लोग बोलते हैं, insulin dependent diabetes mellitus, और यह type 1 की होती है, अकसर जो बच्चे होते हैं, यह कम उमर के लोग होते हैं, उनको इस तरहें की diabetes होती है, उसके बाद type 2 diabetes जो है, वो NIDDM होती है, नोन insulin dependent diabetes mellitus, जहां पर insulin बन रहा है शरीर में, लेकिन हमारे जो बोडी के सेल्स हैं, वो insulin को ए medicine से ही sugar level control हो जाते हैं, तो इस तरह हैं, in general, type 2 diabetes, इसको maturity उन से diabetes भी बोलते हैं, जो लोग middle age group के हैं, या higher age group के हैं, पचास साल के, साट साल के, उनको NIDDM होता है, तो इस तरह से there are different variant, and according to variant, हम doctors approach करते हैं, कि किस तरह का treatment ओफर किया जाना चाहिए, डाइबा 30 shots की सबसे बड़ी खासियत ये है, कि इसके कोई side effects नहीं है, और आपके diabetes के level, बहुत जल्द ही control में आ जाते हैं, इसलिए आज ही, हमारे screen पर दिये गए help line numbers पर call करके, या website पर जाकर, डाइबा 30 shots को order करें, और जिंदगी को आसान बनाएं, morning walk पर वो सांस फूलना, अपना favorite sport ना खेल पाना, immunity का weak होना, बिमारियों या घाओ के ठीक होने में लंबा वक्त लगना, रोज-रोज का fatigue यानी body में थकान, यहां तक की sexual weakness से लेकर गैंग्रीन और heart से related problems का खत्रा, ना अपने मन का खा सकते, ना पी सकते, life की speed पर एक break सा लग जाना, आज इंडिया में 7 करोड से ज्यादा लोग diabetes के शिकार हैं, जो सिर्फ आपकी body को ही नहीं, बलकि आपको mentally भी थका देता है, इतनी medicines, restrictions, सब कुछ फॉलो करने के बाद भी कोई असर नहीं होता, पर सिंदगी सिर्फ सिंदा रहने के लिए ही नहीं, बलकि जीने का नाम है, डाक्टर साब जैसे कि हम सब ने देखा है कि डाइबिटीज आज कल बढ़ता ही जा रहा है, हर घर में आपको डाइबिटीज के पेशिंट मिलेंगे, तो डाइबिटीज के इतना बढ़ने का कारण क्या है? देखे, श्वेता जी, कोई भी बिमारी हो, उसका बेसिक रिजन अगर जानना चाहें, तो वो होता है, हमारा गलत खानपान और हमारी गलत जीवन शैली, कहीना कहीं हमारे डाइटरी वाइलेशन्स रहते हैं, हमारे लाइफ स्टाल के वाइलेशन्स रहते हैं, तो डाइबि को इतना तेजी से बढ़ा रही है, अगर आप खानपान की बात करें, तो आज हम अवेर तो हो रहे हैं, लेकिन केवल एक पैरामीटर के लिए, कि खाने के क्वालिटी अच्छी मिल जाए, लेकिन हम यह नहीं जानते कि खाने की क्वालिटी ही अकेली सफिचेंट नहीं है, आपको जब भी खाना आपके सामने आता है, तो आपको पांच पैरामीटर ज़रूर कंसिडर करने चाहिए, जैसे खाने की क्वालिटी कैसी है, फिर किस क्वांटिटी में उस चीज को खाया जाए, कॉम्बिनेशन का मतलब है कि जब आपके सामने थाली है, तो कोई दो आइट से होगाया जा रहा है, आज कुकिंग की बात करें तो कुकिंग भी नैश्रल नहीं रहे गई, सब मेकैनिकल हो गई है, मैक्रोवेब में आप एक सकन में गरम कर देते हैं, विदाउड कंसिडरिंग कि उस माइक्रोवेब में गरम करने से उसके जो न्यूट्रियंट्स हैं, वो दीजनरेट हो जाते हैं, कैसे प्रोटीन डैमेज हो जाता है, वो सब हम नहीं सोच रहे हैं, फिर उसको हम स्टोर कर रहे हैं, वो भी एकना से आर्टिफिशल बे में हमने रेफ्रिजरेट कर दिया, उसको फ्रिज में रख दिया, तो चीज ताजी थोड़ी रह गई, व इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, और आपके डाइबिटीज के लेवल बहुत जल्द ही कंट्रोल में आ जाते हैं, इसलिए आज ही हमारे स्क्रीन पर दिये गए हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके, या वेबसाइट पर जाकर डाइबा 30 शॉट्स को ओडर करें, औ कभी कभी तो मेरा शूगर का लेबल 300 से उपर चला जाता था, कोई भी काम करने से पहले ही थिकावट हो जाती थी, ना घर का काम ठीक से कर सकती थी, ना शाम की वाक तसली से, उपर से अब मेरे को हाट प्रॉबलम भी हो गई है, डॉक्टरों ने कहीं परेज पताए, असल म मेरा पिछले कहीं सालों से ऐलोपैथी की दवाई का इलाज भी चल रहा है, काम ही चलने वाली बात थी, एक टाइम तो ऐसा आया, कि मुझे सुबह उठने में भी तकलीफ होने लगी, बिल्कुल शुएता जी, जैसे सुरेखा जी ने कहा, यह हमें बहुत सारे पेशेंट्स में देखने को मिलता है, कि एलोपैथिक मेडिसीन लेने से उनकी शुगर लेवल डाउन नहीं आते है, बट जब वो अपनी एलोपैथिक मेडिसीन के साथ में, हमारा डाइबा 30 शॉट जोडते हैं, तो शुगर लेवल डाउन आने शुरू हो जाते हैं, तो इसलिए अक्सा कि आपको insulin dependent नहीं बनना पड़ेगा डाइबा 30 shots की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके कोई side effects नहीं है और आपके diabetes के level बहुत जल्द ही control में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे screen पर दिये गए help line numbers पर call करके या website पर जाकर डाइबा 30 shots को order करे और जिंदगी को आसान बनाए जा रहा हूं मेरा वेड गिरता चला जा रहा है और साथ में आप देखेंगे आपको different different types के complication आने शुरू होंगे जैसे आपको neuropathy डवलप कर जाएगी यानि कि आपके हाथ पैर में सुन्नपन जिसे बोलते हैं कि नमनेस आनी शुरू हो गई टिंग्लिंग सेंसेशन जनजनाट होनी शुरू हो गई आपके जो दात हैं उनके उपर हमेशा आपको एक मलीन सी लेयर नजर आएगी दंता नाम लाड यत्यम बोलते हैं हम लोग कि दंत दातों के उपर जो है मल सा जमना शुरू हो जाता है तो इस तरह से बड़ा बेसिक से पॉइंट्स हैं जिनको देखके हम समझ सकते हैं कि क्या हम डाइबिटिक हो गए हैं उसके बाद डेफिनिटली हम ब्लड शुगर लेविल चेक करते हैं यदि फास्टिंग में खाली पेट हमारा 110 से उपर जा रहा होता है तो हम कहते हैं कि साब आप डाइबिटिक बनते जा रहे हैं अगर हम खाना खाने के बाद चेक करते हैं इसको पोस्ट प्रेंडियल बोलते हैं अगर एक सो पचास से उपर जाता है तो हम कहते हैं कि हमको डाइबिटीज हो गई लेकिन primarily छोटे-छोटे सिम्टम देखके भी हमें अंदाजा लग सकता है कि हम डाइबिटिक होते जा रहे हैं आचा डॉक्र साब बताईए ये कमजोरी वमजोरी यहीं तक बात रुक जाती है कि और भी कोई harmful complications होते हैं नहीं नहीं श्वेता जी डाइबिटीज को आप बिल्कुल भी हलके में मत लीजे यह एक ऐसी बीमारी है जिसको हम साइलेंट किलर बोलते हैं बिकोज एक बार डाइबिटीज आपके शरीर में आ गई तो यह आपके हार्ट पे अटेक करती है आपको 2-3 साल के अंदर blood pressure का patient बना देती है हमारे जो circulation होती है उसको वो block करती है आपने देखा होगा diabetic patient जो है उसको हम gangrene हो जाता है पैर में पैर तक काटना पड़ता है amputation हम लोग उसको बोलते हैं उसके बाद आपके kidney खराब होती है और बहुत सारे patient हमारे पास श्वेता जी आता है जो बोलते हैं साब 15 साल से allopathic medicine खा रहे थे sugar level एकदम normal चल रहा था ये kidney कैसे चले गई तो ये silent killer है diabetes उसके बाद आपमारी आखें जो होती है उन्हें खराब करती है जिसको हम diabetic retinopathy बोलते हैं उसके बाद हमारी sexual strength को खतम कर देती है हमारा muscle, हमारा bone सब कुछ तो खा जाती है जैसे लकडी में दीमक लगती है ना उस तरह से diabetes की आप तुलना कर सकते हैं हर organ जो है वो diabetes की वेज़े से खराब हो सकता है और मैं तो as a practitioner ये बोलता हूँ कि 70% बिमारियां ऐसी हैं जो हमारे पास लोग 50 से 60 साल की उमर में लेके आते हैं जिसका basic कारण ही diabetes होती है डाइबा 30 shots की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके कोई side effects नहीं है और आपके diabetes के level बहुत जल्द ही control में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे स्क्रीन पर दिये गए help line numbers पर call करके या website पर जाकर डाइबा 30 shots को order करें और जिंदगी को आसान बनाए सासिकाल जी मेरे नाम रोहन सिंग है मैं एक media professional है हुन दसंदी लोड नहीं पर पाचदोड बरी जिंदगी दे वीच खान पीन दा कोई ख्याल नहीं कदी रस्ते चे आंदे होई बर्गर खाली ते ते कदी केंटीन चे समोसे मेरी नवी नवी शादी भी होई सी पहले शुरुवाती दिन चे सब कुछ ठीक सी पर डाइबेटीस दे कारण मन कुछ इशू जान लग गए हाला कि मेरी मेडिसेन चल रही सी तसन चो बहुत अजीव लाग रहे है तेरे तेरे मेरी सेक्शल लाइफ खतम होंदी चली जा रही सी शुरुवाती दिन चे ते कुछ समझ नहीं आया काफी देर बाद जाके पता चलिया कि डाइबेटीस दी बजन मेरे सेक्शल लाइफ ले ते बहुत असर पया I am lucky कि मेरी वाइफ ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मुझे डाक्टर अरोडा से मिलवाए जी डाक्टर परमेश्वार अरोडा जी तो में डाइबेटीस दी पूरी डिटेल समझी ते प्रॉब्लम नो चंगी तरह जाना ते इस बॉक्स देनाल सानो एक पैंफलेट भी दिया गया है जिसमें डेली रूटीन चा आपा की फॉलो करना है ते की नहीं ते डाइट से भी जोड़ी कई टिप्स देतिया हुया ने फिर किसी दिन बर दिन में बहतर हुंदा गया और आज देखो आपा दोनो बहुत खुश है And all thanks to Diver 30 Shots मैं रोहन की समस्या को अच्छी तरह से समझ पा रहा हूँ आज कल जो ये फास्ट फूड वाला जो हमारा इटिंग हो गया और stressful lifestyle उसमें diabetes हो जा रही है और unfortunately ये diabetes जो है आदमी को हर तरह से कमजोर कर रही है physically weak कर रही है, mentally weak कर रही है, sexually weak कर रही है तो अच्छा है, रोहन ने जो है वो अपनी जो भी medicine वो करा रहे थे उसके साथ जो है Diver 30 Shots यानि की Ayurvedic formulation को लिया और definitely इससे लाब हुआ और आगे भी जो भी लेता है उसको भी लाब होगा डाक्टर साहब, मार्केट में ना डाइबटीस की बहुत सारी Ayurvedic medicines अवेलबल हैं तो Diver 30 Shots अलग क्यों है जी, श्वेता जी आपने कहा कि why I am recommending as a clinician this Diver 30 Shots तो मैं 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, सेक्ड़ पेशेंट रोज देखता हूँ सबसे अधिक चलेंजिंग अगर कोई पेशेंट रहते हैं तो वो हमारी डाइबटीक पेशेंट रहते हैं क्योंकि उनकी एक ही शिकायत होती है कि साब हम लगातार दस साल से अलोपेटिक मैडिसीन का रहे थे शुगर लेविल भी नॉर्मल थे फिर ये क्यों हमारा नर्वस सिस्टम वीक हुआ क्यों हमको नूरोपैथी हुई क्यों हमारी आख खराब हुई क्यों हमारी किड्नी खराब हुई क्यों हमारा हर्ट खराब हुआ क्यों हमको बलड पेशर आ गया वेवं स्ट्रोक्स तक पढ़ जाते हैं तक पड़ जाते हैं विकोज इस दुढ्डिविटीज से तो हमेशा से हमें ये थो सभी में आय या एयर्वेडिक प्रोड़क्ट नहीं ही डियावाधिक जब इसका रिजल्ट आता है तो डेफिरिटली हम उसको उसको पॉजिशन को सो में से सो नंबर देते हैं उसके बाद फिर हमें एक फ्रासा कंसर्ण ही होता है कि जो क्वालिटी ओफ हर्प्स इसमें डाले जा रही है और वो जो मैनुफेक्ट्रिंग उनिट है जट शुड़ भी इस्टेंडर होनी चाहिए तो एक क्योरिसिटी थी तो फिर मैंने इसकी मैनुफेक्ट्रिंग उनिट में विजिट किया वहां पर जो क्वालिटी ओफ है वो मुझे बेस्ट लगी फिर इसकी जो प्रोसेसिंग थी वो बहुत अच्छे तरीके से की जा रही थी तो कोई कारण नहीं है कि मैं इसको रिक्रमेंड ना करूँ क्योंकि आज के समय की ये नीड है हर पांचवा व्यक्ति जो है डियाविटी कॉम्प्लिकेशन से परसान है अच्छा एक बात और मैं यहां पर कहना चाहूंगा जो बड़ी अजीब से आपको लोगेगी मैं इसकी पैकिंग से भी बड़ा कंविज्ट हूँ अब पुछेंगे क्यों बिल्कुल बिल्कुल पूचेंगी सी डायविटीज में अगर मैडिसिन की कोई फॉर्म सबसे अदा इफेक्टिव है वो है उसका जड़ी बुटियों का ड इंद की जी रहे हैं रात में जड़ी बुटियों को भिगोना सुबह फिर उसको आदे गंटे उबाल करके वन फोर्थ करना फिर वो कितना बचा तीस अमेल बचा के साथ मेल बचा इस बड़ा जमेले वाला काम था जो लोग नहीं कर पाते यह जानके भी हमें इससे फाइद के लिए जा रहे हैं तीन बोटल साथ में लीजे जाये एंड है और डिकोक्षिन सो यह वी बड़ा इंपोर्टेंट है कि आप अईरवेधिक हर्भ को नेचरल फ़म में तो देना चाहते हैं बट इज और इडवाजबल कि वो पैलेटीबल फ़र्म हो कि वो लोग ले तो सके तो इसकी जो यह डिकोक्षन और उसके बाद इतना शांदर तरीके से स्टेंडर वे में इसकी पैकेजिंग फिर आप ट्रैवल में भी साथ ले जा सकें आपको बनाना भी नहीं है तो सारी चीजे मिल करके मुझे डेफिनिटली प्रवोक करती है कि मैं इस प्रोड़क्ट का नहीं है और आपके डाइबिटीज के लेवल बहुत जल्द ही कंट्रोल में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे स्क्रीन पर दिये गए हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके या वेबसाइट पर जाकर डाइबा थर्टी शॉट्स को ओडर करें और जिन्दगी को आसान बनाए यह है हमारी डाइबिटिक शॉप यहां हम आपको सबसे पहले दिखाएंगे हमारी जड़ी बूटियां यानि हर्ब्स डाइबा थर्टी शॉट्स की कॉम्पोजिशन की गई है जामुन, नीम, गिलोए और डाइबिटीज के लिए रामबान हर्ब यानि जड़ी बूटी ग खरीदते हैं चलिए हम आपको लेकर चलते हैं हमारी फैक्टरी में जहां इन सभी को प्रोसेस किया जाता है सबसे पहले हर्ब्स को यहां लाया जाता है इधर वाश किया जाता है और बचे कुछे इंप्यॉरिटीज को साफ करने के लिए दोबारा साफ पानी में धोई जात और यहां से आपके शौट्स बनना शुरू होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे सारे रॉम मैटिरियल्स हमारी फैक्टरी तक पहुँचने से पहले ही हमारे एक्सपर्ट्स द्वारा चेक किये जाते हैं जैसे कि आप यहां देख सकते हैं हम गुड़मार्ग की का पूरा खयाल रखते हैं डाइबा 30 शॉट्स पर इसलिए हजारों लोग भरोसा करते हैं क्योंकि हमने अपनी परंपरा के अनुसार आयरुवेद से सीख लेते हुए ये आउशद ही तैयार की है इसकी पैकिंग चाहे मॉडन हो लेकिन ये बिलकुल प्यॉर आयरुवेदिक स यानि शुगर का खात्मा करने वाला हमारे चार मेन इंग्रीडियंट्स के अलग-अलग गुण हैं जामुन हमारी बाडी में इंसुलिन की एक्टिविटी और सेंसिटिविटी को स्मूध करने में काम करता है गिलोई बाडी में जो भी एक्स्ट्रा ग्लुकोस होता है उसको मेंटेन करने में मदद करती है और इन सब को जब गुड मार्ग के साथ मिलाया जाता है तो बनता है डायबिटीज का एंड करने वाला डायबा 30 शॉट्स ये युनीक फॉमिला सिर्फ डायबिटीज कंट्रोल करने में ही नहीं बलकि आपके पैंक्रियास में सेल्स तक पहु बहुत कंट्रोल हो जाते हैं शुगर लेवल्स थोड़ा बहुत कंट्रोल में आना आसान है पर लॉंग टर्म में एक लंबा इंपैक्ट चाहिए तो उसके लिए डायबिटीज की जड़ पर काम करना होता है यानि सेल्स को ताकत दे कर इंसुलिन को सही मात्रा में प्रेड् मेंटेन करता है डायबा 30 शॉट्स आपके पैंक्रियास के सेल्स को भी ताकत देता है जिससे वो इंसुलिन प्रेड्यूस करे और ब्लड में शुगर लेवल्स कंट्रोल हो सके और आपकी डायबिटीज जड़ से खत्म हो सके डायबा 30 शॉट्स की सबसे बड़ी खासियत य कॉल करके या वेबसाइट पर जाकर डायबा 30 शॉट्स को ओडर करे और जिंदगी को आसान बनाए नमस्ते मेरा नाम राजिंदर है और मैं एक बैंक में नोकरी करता हूँ तीन बच्चे हैं और मैं अकेला कमाने वाला हूँ तो आप समझी सकते हैं कि मुझे पर कितनी जिम्मेदारिया हैं मुझे कुछ सालों पहले डायबटीज थी हाला कि मैं रेगुलर तोर पर दवाईया लेता था और खाने पीने का भी ध्यान रखता था फिर भी डायबटीज थी जिसने मेरी लाइफ बदल कर रख दी और सालों पहले मेरा एक्सिडेंट हुआ और मेरी डायबटीज की वज़ा से मेरा बयाँ पैर पर आज सिर्फ डायबटीज थार्टी शॉट की वज़ा से मेरी जिंदगी फिर से सई ट्रेक पर धीरे-धीरे वापस आ रही है मैंने आफिस वापस जाना शुरू कर दिया है और मेरी डायबटीज पूरी तरह ठीक हो चुकी है डायबटीज की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है और आपके डायबटीज के लेवल बहुत जल्द ही कंट्रोल में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे स्क्रीन पर दिये गए हेल्प लाइन नंबर्स पर कॉल करके या वेबसाइट पर जाकर डायबा 30 शॉट्स को ओडर करें और जिंदगी को आसान बनाएं मुझे समझ में नहीं आता एक क्या बिमारी है मुझे 15 साल से डायबटीज है जैक अप कराओ तो सब शुकर लेवल कंट्रोल में लेकिन शरीर की परिशानी नहीं जाती है डॉक्टर के पास जाओ तो बोलते हैं दवा लो वो भी लिया जी हमने सर अर्ली मॉनिंग योगा डायट कंट्रोल दवाई टाइम से लेना डॉक्टर की हरसला मानना सब कुछ करके देख लिया लेकिन ये शरीर की थकान जो है न ये नहीं जाती है मैं इतना बड़ा फूड़ी हूँ और अब सब खाना पीना छोड़वा दिया आप ही बताओ खाना पना कोई छोड़ सकता है और वो भी बढ़िया वाला पर नहीं और ये कोई डॉक्टर कम्यूटी से भी पूछो इसका कोई सॉलूशन है भी या नहीं जी देखे रगुबीर जी की प्रॉलम उन्होंने कहा कि वो लगातार मेडिसिन ले रहे थे दस साल से शुकर लेविल भी ठीक आ रहा था लेकिन उसके बावजूद भी कमजोर होते चले गए गुटनों में दर्श शुरू हो गया मसल्स में पेन शुरू हो गया तो यही वज़े है कि डाइबिटीज को हम लोग साइलेंट किलर बोलते है और देखे ये बता रहे हैं कि इनकी डाइट भी ठीक है इनकी लाइफस्टेल भी ठीक है लेकिन एक चीज का अभाव है क्या आयरुवेधिक मेडिसिन तो मैं रगुबीर जी को ये सला देना चाहूंगा कि वो बहुत अच्छा कर रहे हैं शुगर लेविल में उने कंट्रोल किया हुआ है डाइट भी अच्छे से फॉलो कर रहे हैं लाइफस्टैल भी अच्छी कर रहे हैं बस डाइबा 30 शोट को तीन महीने के लिए छे महीने के लिए और शामिल करने फिर देखिए इनको जो इंटर्नली वीकनेस लग रही है जो इनको घुटने का दर्द है वो सब चला जाएगा अब मेरे शूगर का लेवल बिलकुल नार्मल है एक सो चाली से उपर नहीं जाता और वो जो थकावट थी और वो जो हाट की प्रॉबलम थी सब कंट्रोल में है मेरी लाइफ तो नॉर्मल हो गई है दियाबा 30 शोट्स अब मेरे लिए सिर्फ दवाई नहीं मेरे जीवन भर का साथी है आज छे मिने हो गया है आई फाइनली फील अलाइव आई फील हल्डिर और मेरा शुगर लेवल भी कंट्रोल विच आ गया है तुसी भी डाइबा 30 शोट्स अपने कार लेके आओ और अपनी लाइफ इजी बनाओ डाइबा 30 शोट्स की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है और आपके डाइबिटीज के लेवल बहुत जल्द ही कंट्रोल में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे स्क्रीन पर दिये गए हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके या वेबसाइट पर जाकर डाइबा 30 शोट्स को ओडर करें और जिन्दगी को आसान बनाए और आज की तारीक में हजारों लोगों ने डाइबा 30 शोट्स को अपने जिन्दगी का हिस्सा बनाय हुआ है और ये कोई नए बात नहीं है कि डाइबेटीज के वजए से लाखों लोगों को अपनी जिन्दगी में कांप्रमाइज करना पड़ रहा है वो नॉमल और खुशाल लाइफ नहीं जीबा रहे है उन्हें अपने सेहत के साथ अपने फैमिली के साथ यहां तक कि अपने सपनों पर भी ब्रेक लगाना पड़ रहा है जिंदगी से मिठास खतम सी हो गई है इसलिए उमीद की एक किरन टाइबा थर्टी शॉट्स अभी और कुछी दिनों में आप महसूस करेंगे कि आपका शुगर लेवल कंट्रोल में आना शुरू हो गया है और आपकी सारी प्रॉब्ब्स का हो गया है एक ऐसा आयरुवेदिक सिल्यूशन जिसे इस्तमाल करना बहुत ही आसान है इस वेरी कन्वीनियन और इजी तो यूज़ दाइबा थर्टी शॉट्स सिंदगी खुल कर जियो क्योंकि दियाबा थर्टी शॉट्स है तो खुशिया है डाइबा थर्टी शॉट्स है तो खुशिया है डाक्टर साब आपने आज इतनी सारी चीजें हमारी ओर्डिंस को बताई कितनी सारी इंफिमेशन दी इसका हम बहुत ही ज़्यादा शुक्र गुजार हैं, जाते जाते हैं, आप और भी कुछ बताना चाहेंगे हमारे ओर्डिन्स को देखे, मेरा संदेश तो शुटा जी बड़ा किलियर है कि डाइबिटिक पेशन्ट को डाइबा 30 शोट कुछ महीनों के लिए अपने डाइबिटिक मेनेजमेंट में शामिल करना ही चाहिए बहुत सारे प्रोड़क्ट्स अईरवेदिक जो है मार्किट में हैं, लेकिन मैटर करता है कि कॉम्पोजिशन किस तरह का है किस कॉम्बिनेशन में हर्प्स को मिलाया गया, कि वो क्लिक कर रहा है, वो काम कर रहा है तो डाइबा 30 शोट्स जो है, यह बहुत ही शांदार एक कॉम्बिनेशन बन पड़ा है मुझे लगता है कहिना कहिन भर्भवान ध्रमंत्री के आश्विरवास से तो इसको प्रिवेंशन के लिए, शुगर कंट्रोल के लिए, क्योर की एक कोशिश मान करके और definitely complications को दूर रखने के लिए, हर diabetic patient को इसको लेना चाहिए, यह मेरा संदेश है Diabetes होगी जड़ से खतम, डाइबा 30 शोट्स के सब सही दवाई के साथ, सही डाइट भी बहुत जरूरी है Dibar 30 शोट्स लेते हुए, यह नहीं भूलना चाहिए, कि हर बिमारी को जड़ से खत्म करने के लिए, परहेज भी उतना ही जरूरी है तो चाहे वो बाहर का unhealthy खाना हो, या मीठा avoid करना, यह diabetes के patient की regular health diet Dibar 30 शोट्स लेते हुए, आपको वो follow करनी ही चाहिए Dibar 30 शोट्स की सबसे बड़ी खासियत यह है, कि इसके कोई side effects नहीं है और आपके diabetes के level बहुत जल्द ही control में आ जाते हैं इसलिए आज ही हमारे screen पर दिये गए help line numbers पर call करके या website पर जाकर Dibar 30 शोट्स को order करें और जिंदगी को आसान बनाएं